दोस्तो अभी अभी हमनों के दर राप से इंप आ रो नमस्कार दोस्तो आफ़ लोग। फिर के एक ने स्वागत है। तो दोस्तो हम लोग केदा अब बारिस हो रहा है जो कि आप लोग दे सकते हैं कि हम लोग फेट के तरह आये हुए हैं और जो माचांग लगा हुआ था इसमें बैठ हुए हैं हम लोग के तरह बारिस हो रहा है कल 12 वे दिन तो आप लोगों दिखाएंगे कि बारिस में गाउं कैसा लगता है और आप लोगों दिखाएंगे गुमाएंगे इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों अभी अभी हम लोग इदर रात से ही बारिस हो रहा है शुह से आप लोग देख सकते हैं कि इतना बारिस हो रहा है कि यह जो दिख रहा है अब लोग यह मक्का का पौदा है जो कि जलावन के लिए रखा है यह भी भी चुका है पूरा कि देख रहे हैं कि पूरा वारिस आ चुका है कि यह जो मुंबई केरल में ताउटे का एक आया है तुफान उसी के बज़े से हम लोग के बिहार में भी वारिस हो रहा है कि आप लोग देख सकते हैं इसर जो कि मक्का का फसल लगा हुआ है तोरने का लाइक हो चुका है अब जो बारिस आ गया है तो यह भी तोरने में दिक्कत आ रहा है बारिस के बज़े से यह जो हरा बुलू रंग का दिक रहा है धका हुआ इसमें भी मक्का का भुट्टा धक आप लोग देखिते हैं, आप लोग देखिते हैं, जोपीर पूरा है, हम भी जा रहे हैं खेट के दरब, मक्का देखने के लिए, मक्का भी बारिज के वज़ा से गिर जाता है, मक्का, आप लोग देख सकते हैं, यह जो तालाव है, जो में पानी भर चुका है, आप लोग जो देख रहे हैं, खरा खरा यह सारा मक्का है, जो की तोरने का टाइम आच चुका है, अब बारिज थोरा मोसम साब होगा, तो तोर दिया है, देख सकते हैं, यह जो थोरा तोरा है, तोरना शुरू ही क्या था कि बोसम खराब हो गया, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग जो देख सकते हैं, यह भेडी जो है, जो नेक्स वीडियो में आप लोग दिखाएं थे, यही जो मक्का ठखा हुआ है, इसमें, बहुत ही बुरा हाल है मक्का का, तो दोस्तों अगर वीडियो आप लोग अच्छा लगे, तो दोस्तों अगर वीडियो आप लोग अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक कीजिए, और इसी तरह के वीडियो गाउं से मिले हुए विलेज से, विलेज में क्या-क्या होता है, और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो आप लोग दे सकते हैं, मक्का का बहुत ही बुरा हाल है, देख रहे हैं यह पूरा मक्का अंदर से भीग चुका है जो कि अंदर में यह पक्का का रोड है तो किसान लोगों का जान थोड़ा बच गया है कि खेट से रोड में रख दिया है ताकि पानी ना जमें भीगे ना इधर जो देख रहे हैं यह गर्मा धान है जो कि कट्चु अक्का है इधर बांकी भी है कटने का पानी भी लग चुका है अब देख सकते हैं इधर हाली में जो मक्का तो रहा है काल या पर्थू तो रहा था जो कि मोसम खराब होने के बज़ा से यहां पर आप देख सकते हैं डग दिया है मक्का को कि कि आई लोगा आई कि अधर कि अधर हम जो आये हैं चाता लेकर आया है कि बारिश की उज़ा से अधर गाय भी बांदा हुआ है खित में जो कि बारिश की बज़ा से गाय रोगों का भी हलत खराब है कि अधर मक्का भी यह मक्का कल ही हर्वेस्टिंग किया था जो कि अभी धूप भी ने लगा है मक्का में और बारिश आ गया है और आप देख सकते हैं यह कची रोड है इसमें भी पानी काफी पानी लग जिया है और हम आ चुके हैं अपने खेट के तरब दिश्ट्रें पैर भी फिसल रहा है इस रोड में देखिए हम लोग का भी मक्का पक चुका है जो कि मौसम साप होगा तो हम लोग भी तोरने के लिए भीर जाएंगे तो दस्ता दिश्टें आप पानी लग चुका है रोड में अभी थोड़ा बारिस कम हुआ है फिर अभी पांच्छे मिनट के बाद फिर बारिस आजाएगा खुब जूड से देख सकते हैं मक्का में भी कहीं कहीं पर पानी लग चुका है मुसम दिख सकते हैं आप बद्ली लगा हुआ है बादल चाया हुआ है जहां बादली लगा हुआ है कर दोड़ा हुआ है झाल झाल